तिग्मांशु धूलिया की फिल्म revolver rani के लिए पहले सामने आया एक्ट्रेस tabu का नाम, फिर खबर आई कि tabu को एक्ट्रेस kangna ranaut ने रिप्लेस कर दिया है और अब सुनने में आया है कि कंगना ने खुद ही इस रोल से बैक आउट कर लिया है। फिल्म revolver rani मध्य प्रदेश के एक गांव की कहानी है जहां लीड एक्ट्रेस को एक गैंगस्टर का रोल प्ले करना है और ऐसे में जब tabu का नाम सामने आया था तो सबको लगा कि ये रोल उनके लिए होगा परफेक्ट, लेकिन कुछ ही दिनों बाद कंगना का नाम इस फिल्म के लिए सामने आया और सभी शॉक्ड रह गए कि गैंगस्टर के किरदार में वो कैसे नजर आएंगे। लेकिन अब खुद कंगना ने इस रोल से बैक आउट कर लिया है। शायद उन्हें खुद को भी भरोसा नहीं होगा कि वो इस रोल के साथ जस्टिस कर पाएंगे। वैसे तिग्मांशु धूलिया की फिल्म्स के साथ ऐसा अक्सर होता है कि फिल्म की लीड एक्ट्रेस लास्ट मोमेंट तक डिसाइड होते रहती है। सैफ अली खान स्टारर बुलेट राजा के लिए भी कभी इलियाना का नाम तो कभी सोनाक्षी का नाम सामने आ रहा था और काफी स्पेकुलेशन के बाद फिल्म प्रोड्यूसर्स ने सोनाक्षी का नाम फाइनल कर लिया। वेल, अब लगता है ऐसा ही कुछ अब फिल्म revolver rani के साथ भी होगा। For Ilika Srivastava, Zoom, Mumbai.
Follow Zoom T V on Twitter to get Bollywood news and happenings twenty-four by seven. Just visit twitter dot com slash zoom T V.